रिसेंटली एक केस स्टडी मेरे सामने आया, मैंने कहा आप लोगों का शेयर करूँ रिलेटेड टू IFRS 15। देखें, ऑयल इंडस्ट्री में नॉर्मली तीन मेजर काम होते हैं। एक तो एक्सट्रैक्शन, ज़मीन से ऑयल निकालना, फिर उसको रिफाइन करना और फिर उसको बेचना, जो OMC होती है, जैसे पाकिस्तान में PSO है, शेल है, हेस्कॉल है, शायद ये कंपनीज हैं। अच्छा, अब सवाल ये है कि ये किस्सा जो है ना एक्सट्रैक्शन कंपनीज से रिलेटेड है। तो एक्सट्रैक्शन कंपनीज पास्ट में, कदीम दौर में किस तरह काम करती थी कि डिफरेंट जगहों पे जाके डिगिंग करती थी, तो बहुत सारी जगहों पे जाके डिगिंग करती थी तो कहीं कहीं से ऑयल निकल आता था, तो उनका बहुत लॉस भी होता था। तो आज के इस मॉडर्न वर्ल्ड में ऐसे इदारे भी आ गए हैं जो एक्सट्रैक्शन कंपनीज को रिसर्च की सर्विस देते हैं। तो अब जिस सिनेरियो पे मैं बात कर रहा हूँ अब यहाँ से शुरू होगा, और ये समझ लें एक एक्स कंपनी है, एक तरफ एक्स कंपनी है और एक तरफ एक्सट्रैक्शन कंपनी है, सही है जी। अब एक्स कंपनी ने क्या करा, एक जगह ज़मीन खरीदी है, ज़मीन के राइट्स खरीद लिए, बहुत बड़ी ज़मीन के राइट्स खरीद लिए, और वो एक्सट्रैक्शन कंपनी के पास आई और बोला कि हम आपको इस ज़मीन पे रिसर्च करके देंगे कि इसमें कहाँ कहाँ कितना डीप कितना ऑयल है और कितना गैस है, राइट। एक तो हम आपको रिसर्च करके देंगे, ब्रीफिंग देंगे, रिपोर्ट्स देंगे, और सेकंड एंड में हम आपको लाइसेंस भी इशू कर देंगे कि आप जाके डिगिंग कर लें, राइट। ये, ये कहानी है। अब सवाल ये है कि दोनों के बीच में डील हो गई, डन हो गया। अब इन्होंने रिसर्च शुरू कर दी एक्स कंपनी ने, और ये रिसर्च समझ लें एक साल तक चलेगी, और इन्होंने रिसर्च कर करके यहाँ आके ब्रीफिंग देना शुरू कर दी एक्सट्रैक्शन कंपनी को, ब्रीफिंग भी दी, रिपोर्ट्स भी दी, और एंड में लाइसेंस देंगे। तो सवाल ये है कि क्या ये जो एक्सट्रैक्शन कंपनी है ये ब्रीफिंग और रिपोर्ट्स लेके बीच आधे रास्ते में बैकआउट हो सकती है? नहीं हो सकती। उसके पीछे दो वजहें ये सवाल में लिखा था। पहली चीज़ तो ये है कि भाई वो जो डाटा प्रोवाइड किया जा रहा है ना एक्स कंपनी की तरफ से एक्सट्रैक्शन कंपनी को, वो इसके लिए इतना यूजफुल भी नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इस डेटा के जरिए ये कहीं और से लाइसेंस ले ही नहीं सकता, क्योंकि वो जगह ही इसकी है, वो पूरी जगह ही इन लोगों की एक्स कंपनी की, तो इसीलिए this data is of no use for extraction company. दूसरी बात यह है कि अगर आधे रास्ते में इस X company, sorry extraction company ने यू टर्न मारने की कोशिश की कि हम बैक हो जाएं, तो मुआहदे में ये लिखा हुआ है कि आपको पूरी पेमेंट करनी पड़ेगी एंड तक की। तो इसका मतलब पास्ट प्रैक्टिस ये कहती है कि आज तक कोई भी एक्सट्रैक्शन कंपनी बैक ही नहीं हुई। अच्छा, एक और चीज़ भी इसके अंदर ये लिखी हुई थी कि एक बार वो एंड में जब लाइसेंस प्रोवाइड कर देगी ना एक्स कंपनी, तो उसके बाद एक्स कंपनी कोई जिम्मेदारी नहीं, बस वो बस लाइसेंस दे के चली जाएगी। अब आते हैं IFRS 15 पे, और एक्स कंपनी की बुक से रिलेटेड सवाल था कि भाई एक्स कंपनी जो है ना दो चीज़ें प्रोवाइड कर रही है, एक तो पूरी ब्रीफिंग और जो रिसर्च वगैरह करके ब्रीफिंग दे रही थी, रिपोर्ट्स दे रही है, ये सर्विस प्रोवाइड कर रही है, और एंड में एक लाइसेंस प्रोवाइड कर रही है। तो सबसे पहली बात तो उन्होंने पूछी थी स्टेज 2 से रिलेटेड कि ये जो दो चीज़ें प्रोवाइड की जा रही हैं, ब्रीफिंग और ये सारी रिपोर्ट्स और साथ एंड में लाइसेंस, क्या ये दोनों सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है, डिस्टिंक्ट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है, या पूरी एक परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है? तो आइए IFRS 5 से पूछते हैं। तो IFRS 5 का जब भी स्टेज 2 पढ़ाया जाता है तो आपके सामने दो पॉइंट्स बताए जाते हैं कि भाई डिस्टिंक्ट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन तब होगी अगर आप मल्टीपल चीज़ें दे रहे हो तो वो डिस्टिंक्ट और सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन तब होगी जब ये दो पॉइंट्स मीट होंगे, जिसकी मैं शॉर्टकट आपको बताऊं तो सप्लाइड सेपरेटली और बेनिफिटेड सेपरेटली टू कस्टमर। यानी सप्लाइड सेपरेटली का मतलब ये है कि आपने कॉन्ट्रैक्ट में उसको अलग से आइडेंटिफाई किया हो कि मैं अलग से इसको सप्लाई करूंगा, और बेनिफिटेड सेपरेटली का मतलब कस्टमर को भी उस सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन से या तो अकेले फ़ायदा हो या दूसरी चीज़ों से समझ लो मिला के फ़ायदा हो, राइट, यानी बेनिफिटेड सेपरेटली। अब इसकी एक मैं मिसाल देता हूँ आपको, जैसे टीचिंग प्लस बुक्स, कि हम खुद 2009 वगैरह में इस तरह हमारा भी पैकेज था हमारे इंस्टीट्यूट में जब हम फिजिकल पढ़ाते थे कि बच्चे जब आते थे एडमिशन लेने तो उनको पूरा एक पैकेज मिल जाता था जिसमें टीचिंग सर्विसेज भी होती थी और बुक्स भी होती थी। तो अब यकीन करें ये दोनों चीज़ें सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन है। क्यों? एक तो हम कॉन्ट्रैक्ट में आइडेंटिफाई करते थे कि भाई आपको ये बुक्स मिलेंगी और ये टीचिंग सर्विस मिलेगी, और सेकंड इन दोनों चीज़ों से कस्टमर को भी अलग से फ़ायदा होता था, यानी भाई बुक्स से सेपरेट फ़ायदा होता है, कितने बच्चे बुक्स से ही पास पढ़ के पास हो जाते हैं, और टीचिंग सर्विसेज से अलग फ़ायदा होता है। तो ये तो इस पॉइंट स्टेज टू की पहली इंटरप्रिटेशन हो गई कि सब बेनिफिटेड सेपरेटली और सप्लाइड सेपरेटली। इसकी एक और इंटरप्रिटेशन भी है जो ज़रा एडवांस वाली है कि अगर कोई सप्लायर मल्टीपल सर्विसेज या मल्टीपल चीज़ें प्रोवाइड कर रहा हो लेकिन वो सेपरेटली आइडेंटिफाइबल ही नहीं हो, अलग अलग से आइडेंटिफाई नहीं हो सकती, तब भी तब भी इस पूरी कहानी को एक सिंगल परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन ट्रीट किया जाएगा। और एक तीसरी और इंटरप्रिटेशन भी है कि अगर वो चीज़ें जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं एज अ सेलर वो हाईली इंटर रिलेटेड और इंटरडिपेंडेंट है ना, तो अब वंस अगेन ये पूरी एक सिंगल परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन होगी। आइए सवाल पे वापस आते हैं। देखिए मैंने कहा था कि वो जो ब्रीफिंग सर्विसेज और हम जो रिपोर्ट्स बना के दे रहे हैं ना, वो रिपोर्ट्स कस्टमर के किसी काम की नहीं है। सवाल में लिखा था, मैंने आपको बताया ना कि कस्टमर उससे कोई फ़ायदा उठा नहीं सकता, यानी वो बेनिफिटेड सेपरेटली वाली कंडीशन मीट नहीं कर रही। इसी वजह से ये पूरी कहानी एक सिंगल परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन ट्रीट होगी, राइट। नंबर टू, नंबर टू अब आते हैं स्टेज फाइव के ऊपर। उन्होंने स्टेज फाइव भी पूछा था कि भाई वो जो सेलर, जो एक्स कंपनी है जो ये सब चीज़ें दे रही है और लाइसेंस एंड में दे रही है, वो रेवेन्यू कैसे बुक करेगी, ओवर टाइम बुक करेगी या पॉइंट इन टाइम बुक करेगी? तो भाई इसका एक टेक्निकल जवाब देता हूँ, देखें सुने कि आपने जो ड्यूरिंग द पीरियड जो आपने उनको सर्विसेज दी या जो रिसर्च वगैरह करके दी, लिखा हुआ था सवाल में कि वो that's of no use for customer, यानी कस्टमर को उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, यानी कस्टमर को ड्यूरिंग द पीरियड कोई बेनिफिट ही नहीं हुआ। तो ऐसी सूरत हाल में कस्टमर को असल बेनिफिट लाइसेंस से ही होगा। जब असल बेनिफिट लाइसेंस से ही होगा और लाइसेंस देने के बाद आप उसकी शक्ल भी नहीं देखोगे, लिखा हुआ था कि भाई अब आगे कुछ भी नहीं देना, तो अब यहाँ पॉइंट इन टाइम एक साथ जब लाइसेंस दिया जाएगा, इशू किया जाएगा, तभी रेवेन्यू बुक होगा। और वैसे भी एक और बात एंड में हट के करता हूँ, ज़रा सुनिएगा कि भाई ओवर टाइम, याद करें IFRS 15 में लिखा है ओवर टाइम रेवेन्यू बुक होने की कुछ शर्तें लिखी हुई हैं, जिसमें से एक शर्त ये कि आप कोई ऐसी चीज़ प्रोवाइड कर रहे हो कि यहाँ आपने प्रोवाइड की और वहाँ उसको फ़ायदा हुआ, यहाँ प्रोवाइड की वहाँ फ़ायदा हुआ, जैसे टीचिंग सर्विसेज, बच्चा जैसे जैसे क्लास लेता है अपग्रेड होता जाता है ना, तो यहाँ वो कंडीशन भी मीट नहीं हो रही। इसी तरह एक और पॉइंट भी इस ओवर टाइम के नीचे लिखा हुआ है कि भाई आप कोई ऐसी चीज़ प्रोवाइड कर रहे हो कि जिसमें वो चीज़ जैसे जैसे बनती जाए वो कस्टमर के कंट्रोल में आती जाए। जैसे Construction on customer plot, construction on customer plot, तो यहाँ ऐसी भी कोई शर्त नहीं है। तो इसीलिए यहाँ एंड में, एंड टाइम पे आप जो पॉइंट इन टाइम में रेवेन्यू बुक करोगे, अपना उम्मीद है आप लोगों को इससे बेनिफिट मिला होगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।